नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। हैदराबाद के सांसद और एआईएमआईएम अध्यक्ष असदुद्दीन ओवैसी ने रविवार को हैदराबाद में कहा कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट धर्म के आधार पर बनाया गया है। यह कानून गलत है और भारत की मूल भावना के खिलाफ है। एआईएमआईएम हमेशा इसके खिलाफ रही है और इसका विरोध करती रहेगी। ओवैसी ने कहा, CAA को अकेले नहीं देखा जा सकता है, इसे एनपीआर एनआरसी के साथ देखा जाना चाहिए। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में रहने वाले हिंदू और सिख भारत आ सकते हैं, हमने कभी उनका विरोध नहीं किया, लेकिन CAA का मकसद मुस्लिमों, दलितों और गरीबों को परेशान करना है। दरअसल गृह मंत्री अमित शाह ने 10 फरवरी को कहा था कि लोकसभा चुनाव से पहले देश में CAA लागू होगा। गृह मंत्री ने कहा कि हमारे देश के अल्पसंख्यक समुदाय, खासतौर पर मुस्लिमों को उकसाया जा रहा है। CAA किसी की सिटीजनशिप नहीं छीन सकता क्योंकि इसमें ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। पिछले साल दिसंबर में कोलकाता में एक रैली के दौरान भी गृह मंत्री ने कहा था कि CAA को लागू होने से कोई नहीं रोक सकता है। शाह ने घुसपैठ, भ्रष्टाचार, राजनीतिक हिंसा और तुष्टिकरण के मुद्दों पर mamtabanerjee को घेरा था। उन्होंने लोगों से ममता सरकार को बंगाल से हटाने और 2026 विधानसभा चुनाव में भाजपा को चुनने का आग्रह किया था। वहीं 12 दिन पहले केंद्रीय मंत्री शांतनु ठाकुर ने कहा था कि मैं गारंटी देता हूं कि देश भर में 7 दिनों के अंदर नागरिक संशोधन अधिनियम लागू हो जाएगा। बनगांव से भाजपा के सांसद ठाकुर दक्षिण 24 परगना के काकद्वीप में एक रैली को संबोधित कर रहे थे। 11 दिसंबर 2019 को राज्यसभा में नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 के पक्ष में 125 और खिलाफ में 99 वोट पड़े थे। अगले दिन 12 दिसंबर 2019 को इसे राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई। देश भर में भारी विरोध के बीच बिल दोनों सदनों से पास होने के बाद कानून की शक्ल ले चुका था। इसे गृह मंत्री अमित शाह ने 9 दिसंबर को लोकसभा में पेश किया था।
इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।